नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, जिनमें पहली बड़ी खबर है दिल्ली से। जी दोस्तों, दिल्ली विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की हार के बाद भाजपा नेताओं के इस्तीफे का दौर शुरू। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने की इस्तीफे की पेशकश। तो वहीं पर दूसरी बड़ी खबर है शाहरुख खान की रईस फिल्म के डायरेक्टर का दिल्ली नतीजों के ऊपर बड़ा बयान, कहा चाणक्य का टाइम खत्म, अब देश का टाइम शुरू हो गया। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वो देश के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा निष्पक्ष पत्रकारिता करके जनता की आवाज़ बन सके और साथ ही अगर कोई देश के अंदर जनता पर अन्याय हो रहा है तो उसके खिलाफ खड़े हो सके। आज की पहली बड़ी खबर है दिल्ली से। जी दोस्तों, दिल्ली के अंदर भारतीय जनता पार्टी की हार के बाद लगातार नेताओं के इस्तीफे देना जारी है। वहीं पर मनोज तिवारी, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष मनोज तिवारी ने की इस्तीफे की पेशकश। दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की करारी हार के बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने इस्तीफे की पेशकश की है। सूत्रों ने बताया कि मनोज तिवारी की पेशकश के बाद पार्टी आला कमान ने कहा है कि फिलहाल इस्तीफे की जरूरत नहीं है। बता दें कि सत्तर सदस्य दिल्ली विधानसभा के अंदर भारतीय जनता पार्टी को आठ सीटें मिली है, तो वहीं पर आम आदमी पार्टी प्रचंड जीत हासिल करके बासठ सीटों के ऊपर जीत दर्ज की है। चुनाव परिणाम के बाद से ही इस्तीफे का दौर जारी है और सबसे पहले हार की नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए दिल्ली कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चोपड़ा ने अपना इस्तीफा दिया। इसके बाद कांग्रेस के पीसी चाको ने इस्तीफे की पेशकश की और वहीं पर मनोज तिवारी ने बुधवार को पार्टी ऑफिस के अंदर चुने गए सभी आठ विधायकों के साथ मुलाकात भी की। इससे पहले मनोज तिवारी ने आम आदमी पार्टी को जीत की बधाई दी और ट्विटर के ऊपर लिखा कि दिल्ली की जनता को धन्यवाद और कहा कि दिल्ली का जनादेश सिर माथे है। आपको बता दें दोस्तों, दिल्ली विधानसभा चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी का पूर्ण रूप से सुपड़ा साफ हो गया है। एक तरफ जहां पर भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और साथ में छह मुख्यमंत्री और सौ से ज्यादा सांसदों की टीम लेकर चुनावी मैदान के अंदर अरविंद केजरीवाल को हराने उतरी थी, परंतु उनको इस बात का मालूम नहीं था कि दिल्ली की जनता कुछ और करने वाली है। और दिल्ली की जनता ने इस बार कामकाज के आधार पर वोट दिया और साथ में ही आम आदमी पार्टी ने कहा कि इस बार हिंदुस्तान की जीत हुई है और उन्होंने कहा कि विकास की राजनीति को दिल्ली की जनता ने चुना है।
अगली बड़ी खबर है बॉलीवुड से फिल्म सुपरस्टार शाहरुख खान को लेकर। जी दोस्तों, शाहरुख खान की रईस फिल्म के डायरेक्टर का दिल्ली नतीजों के ऊपर बड़ा बयान, बोले चाणक्य का टाइम खत्म। जी दोस्तों, शाहरुख खान की फिल्म रईस के director Rahul Dholakia social media के ऊपर अपनी बेबाकी से राय रखने के लिए पहचान रखते हैं। राहुल ढोलकिया की भी सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों के ऊपर अपनी राय रखते हैं और दिल्ली में हाल ही में विधानसभा चुनाव के नतीजे आए हैं और दिल्ली की जनता ने अरविंद केजरीवाल के ऊपर भरोसा जताया है और आम आदमी पार्टी ने 70 विधानसभा सीटों में से बासठ विधानसभा सीटों के ऊपर प्रचंड जीत हासिल की है। तो वहीं पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव से पहले दिल्ली में अपनी सरकार बनाने का दावा कर रही थी, तो वहीं उनके प्रदर्शन पर राहुल ढोलकिया ने निशाना साधा है और कहा है कि चाणक्य का टाइम खत्म हो गया है, अब देश का टाइम शुरू हुआ है। जी दोस्तों, बड़ा बयान उन्होंने दिया है अमित शाह को लेकर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता अमित शाह को भारतीय राजनीति का चाणक्य बताते हैं और इसी के ऊपर राहुल ढोलकिया ने कहा है कि अब चाणक्य का टाइम खत्म हो गया है और देश का टाइम शुरू हो गया है। और बॉलीवुड से दोस्तों कई प्रकार की प्रतिक्रियाएं दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर आई थी, तो साथ ही दोस्तों सोशल मीडिया के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेशाध्यक्ष मनोज तिवारी ट्रोल हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने दावा किया था 48 सीटें जीतने का। आज की अगली बड़ी खबर है दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के सांसद प्रवेश वर्मा को लेकर। जी दोस्तों, प्रवेश वर्मा के संसदीय क्षेत्र में पार्टी के सभी उम्मीदवारों को मिली हार। भारतीय जनता पार्टी का बयान वीर जिनके बयान सुर्खियों में रहे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को जीत नहीं दिला पाए। जी दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के सात सांसदों का इस विधानसभा चुनाव में रिपोर्ट कार्ड कैसा रहा, इस पर पार्टी के अंदर अब सवाल उठने लग गए हैं। खुद पश्चिमी दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के सांसद प्रवेश वर्मा की संसदीय सीट में आने वाली सभी 10 विधानसभा सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी को करारी हार मिली है। प्रवेश वर्मा के चाचा मास्टर आजाद सिंह मुंडका विधानसभा सीट से हार गए हैं, जबकि दक्षिणी दिल्ली में सांसद रमेश बिधूड़ी के भतीजे विक्रम सिंह को लगातार दूसरी बार हार का सामना करना पड़ा है।